नमस्कार दोस्तों, मैं संदीप, स्वागत है आप सभी का आपके अपने सक्सेस यूट्यूब चैनल। दोस्तों, आज की इस वीडियो में बात करेंगे बीए हिंदी मॉडल क्वेश्चन के बारे में। आज की इस वीडियो में जितने भी क्वेश्चन होने वाले हैं, बहुत ही टॉप लेवल क्वेश्चन होने वाले हैं, आने वाले एग्जाम के लिए काफ़ी हेल्पफुल होने वाले हैं। क्योंकि ये सारे क्वेश्चन मैं आपको बता दूं कि जिन भी छात्रों का, चाहे कि बीए के हों, चाहे फर्स्ट ईयर, चाहे सेकेंड ईयर, थर्ड ईयर, सभी के लिए इंपॉर्टेंट है, जिनका एग्जाम सेशन 2021 और 22 के सेशन में है, ठीक है, यानी कि सेमेस्टर वाले छात्र हों या फिर वार्षिक वाले छात्र हों, सभी के लिए इम्पॉर्टेंट है। जिनका सब्जेक्ट, ठीक है, हिंदी है, उनके लिए तो बहुत ही इंपॉर्टेंट है, क्योंकि टॉप लेवल के क्वेश्चन इंक्लूडेड हैं, आने वाले एग्जाम के लिए काफ़ी हेल्पफुल है। क्योंकि इस वीडियो में वो सारे क्वेश्चन मैंने इंक्लूड किए हैं जो पिछले कई सालों में कई बार रिपीट भी हुए हैं और आपके आने वाले एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट भी है। तो चलिए बिना देरी के वीडियो में आगे बढ़ते हैं और टॉप लेवल के क्वेश्चन पढ़ते हैं। आप लोगों को वीडियो को पूरा देखना है, ध्यान से समझ लीजिए। मैं फिर से बोल रहा हूँ, अगर आप लोग को वीडियो नहीं देखना तो स्किप करके चले जाइए, लेकिन वीडियो को पूरा अगर देखना है तो फिर आप लोग लास्ट तक बने रहिएगा, पूरा वीडियो जरूर देख के जाइएगा। दो चार क्वेश्चन बाद वीडियो स्किप मत करिएगा, क्योंकि अगर आप ये वीडियो लास्ट तक देखते हैं तो मैं गारंटी के साथ कह सकता हूँ कि इस वीडियो से आपके चार से पाँच नंबर क्लियर हो जाएंगे, ठीक है। चलिए बिना देरी के वीडियो में आगे बढ़ते हैं और टॉप लेवल के क्वेश्चन के बारे में जानते हैं। क्वेश्चन और आंसर दोनों हम बताएंगे आप लोगों को, तो ध्यान से समझिएगा। जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन होगा वो नोट डाउन भी कर सकते हैं आप। पहला क्वेश्चन है हिंदी का है, ठीक है, हिंदी का है, जो कि इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं रहीम जी से संबंधित जितने भी क्वेश्चन एग्जाम में पूछे जाएंगे उनके बारे में। तो पहला क्वेश्चन है कि निम्न में रहीम दास जी किस काल के कवि या फिर किस काल के कवि माने जाते हैं, ठीक है। ऐसे क्वेश्चन आपके एग्जाम में आ सकते हैं। कुछ वर्ड टाइप करने में मिस मुझसे भी हो गए हों, लेकिन आपके एग्जाम में भी कभी-कभी कुछ वर्ड मिस्टेक हो जाते हैं, तो आप लोग कहते हैं कि एग्जाम में जो क्वेश्चन पेपर आया था, ठीक है, वो गलत टाइप किया गया था। तो यहाँ पर देखिए लिखा है कि निम्न में रहीम दास जी किस काल के कवि माने जाते हैं, यहाँ पर कवि नहीं लिखा है, ठीक है। ये पिछले दो तीन चार साल पहले ये ऐसे ही क्वेश्चन आया, वहाँ पर कभी नहीं लिखा था, मिस टाइप हुआ था, ठीक है। तो इसका मतलब यही है कि रहीम दास जी किस काल के कवि हैं। ऑप्शन मिल जाएंगे वर्तमान के, आदिकाल के, रीतकाल के, भक्ति काल के। तो जिन छात्रों का राइट आंसर मालूम है सब कमेंट करके बताइएगा। तो आपका जान, आपकी जानकारी के लिए हम बता दें कि रहीम दास जी जो हैं वो भक्ति काल के, ठीक है, कवि हैं, इसलिए क्वेश्चन का जो राइट आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर कौन सा, डी नंबर। रहीम दास जी भक्ति काल के प्रमुख कवि हैं। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन कह रहा है कि निम्न में रहीम का पूरा नाम क्या है या पूरा नाम क्या था, ऐसे भी क्वेश्चन आ सकते हैं आपके एग्जाम में। तो आपसे मिल जाएगा गुलजार, अब्दुल रहीम खान खाना, जगमोहन, इनमें से कोई नहीं। तो रहीम दास जी का पूरा नाम आई आई I hope आप सभी को मालूम ही होगा। इनका पूरा नाम था अब्दुल, यानी कि रहीम जी का पूरा नाम था अब्दुल रहीम खान खाना, इसलिए राइट आंसर हो जाएगा बी नंबर, ठीक है। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। लिखा कि निम्नलिखित में से रहीम के मित्र कौन थे? केशवदास, कबीरदास, जायसी, तुलसीदास। बहुत टॉप लेवल का क्वेश्चन है, एग्जाम में आया भी था, ठीक है, पिछले सालों में।
तो इस क्वेश्चन का तो राइट आंसर हो जाएगा तुलसी रहीम दास जी के जो मित्र थे उनका नाम था तुलसीदास जी, इसलिए क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा हम क्लिक करेंगे, ठीक है, तुलसीदास पे, ठीक है, डी नंबर पे। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं, यानी कि फोर नंबर क्वेश्चन है कि रहीम दास जी किस प्रकार के कवि थे। बहुत ही टॉप लेवल का ये भी क्वेश्चन है। तो बोधपरक, ज्ञानपरक, काव्यपरक, नीतिपरक। तो रहीम दास जी थे वो नीतिपरक प्रकार के कवि थे, इसलिए क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा डी नंबर, हम सिलेक्ट करेंगे नीतिपरक, ठीक है, ध्यान में रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है यानी कि पाँच नंबर, लिखा है कि इनमें से नगर शोभा किसकी रचना है, घनानंद की, पद्माकर की, तुलसी की, रहीम की। तो इनमें से जो नगर शोभा है, ठीक है, नगर शोभा है वो रहीम दास जी की कृति है या फिर आप कह सकते हैं रचना है, इसलिए क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा डी नंबर रहीम, ठीक है। बढ़ेंगे हम नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। लिखा है कि रहीम दास को खान खाना के बाद किसने दी। रहीम दास जी का जो पूरा नाम आप सभी को मालूम है, अब्दुल रहीम खान खाना। उसमें जो खान खाना है उनको एक उपाधि मिली है, वो उपाधि किसके द्वारा मिली है या फिर किन्होंने दी है, उसका क्या नाम है, इन ऑप्शनों में से उनमें एक है। तो हम आपको बताते हैं क्या हो जाएगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। ऑप्शन मिल जाएंगे शाहजहां, आलम, अकबर, बीरबल। तो क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा छः नंबर क्वेश्चन का राइट आंसर होगा सी नंबर, अकबर जी ने रहीम दास जी को खान खाना की उपाधि दी थी, इसलिए राइट आंसर सी पे क्लिक करेंगे। बहुत ही इंपॉर्टेंट और टॉप लेवल का क्वेश्चन है, ध्यान में रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है यानी कि सेवन नंबर क्वेश्चन है कि इनमें से रहीम के पिता आ, कौन से शहंशाह के संरक्षक थे। ऑप्शन मिल जाएगा बाबर, शेर शाह सूरी, शाहजहां, अकबर। तो इनमें से जो रहीम दास जी के पिताजी थे वो संरक्षक थे शाहजहां के यहाँ, इसलिए क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा सी नंबर, ध्यान में रखिएगा C number. Okay, next question है यानी कि आठ नंबर क्वेश्चन, रहीम दास जी की कौन सी योग्यता से प्रभावित होकर अकबर ने उन्हें नौ रत्नों में स्थान दिया था। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, नौ रत्नों में से एग्जाम में क्वेश्चन पूछे ही पूछे जाएंगे, ध्यान नहीं रखिएगा। लिखा है कि तुलना की वजह से, सोचने की वजह से, ज्ञान की वजह से, तर्क की वजह से। तो रहीम दास जी को अकबर जी ने नौ रत्नों में उनकी जो योग्यता थी वो ज्ञान की योग्यता को देखकर उन्हें नौ रत्नों में शामिल किया था या फिर स्थान दिया था, इसलिए क्वेश्चन का राइट आंसर सी नंबर हो जाएगा ज्ञान। ठीक है, चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। नाइन नंबर क्वेश्चन है कि जो रहीम उत्तम प्रकृति का कर सकत कुसंग, चंदन विष व्यापत नहीं, लिपटे रहा तो भुजंग। एक पंक्ति है, ठीक है, इस पंक्ति किसकी है या किसके द्वारा लिखी गई है, ये आपके एग्जाम में आ भी सकता है क्योंकि ये टॉप लेवल का क्वेश्चन है। लिखा है कि तुलसीदास, रहीमदास, कबीरदास, नंददास। तो ध्यान में रखिएगा ये जो पंक्ति है वो श्री रहीमदास जी की है, इसलिए क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा बी नंबर। ठीक है, बढ़ेंगे टेन नंबर क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन है कि निम्न में रहीम की कौन सी कृति अप्रप्याय है। ठीक है, अब अप्रप्याय बैरवे, मदनाष्टक, श्रृंगार सोरठा, रास पंचाध्यायी। तो ऑप्शन आपको मिल गए हैं। इन क्वेश्चनों में जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा रास पंचाध्यायी, यानी कि डी नंबर क्वेश्चन हो जाएगा। ओके, ध्यान में रखिएगा। चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन कह रहा है कि रहीम दास किस किससे प्रभावित होकर साहित्य की ओर झुके थे। इस क्वेश्चन का मतलब यह है कि रहीम दास जी जो थे वो किससे प्रभावित होकर या उनको किसकी बात अच्छी लगी या फिर किसको देखकर वो साहित्यिक ओर, यानी कि जो हिंदी साहित्य है उसकी ओर उन्होंने अपना मुख मोड़ा और रचनाएं स्टार्ट की, रचना कृतियाँ बनाई और लिखी, ठीक है, और प्रसिद्ध हुए। वो अपने पिता की वजह से हुए थे, पिता की वजह से साहित्य की ओर झुके थे, इसलिए क्वेश्चन का राइट आंसर ए हो जाएगा। ठीक है, इनमें से कई ऑप्शन है लेकिन ये सारे क्वेश्चन रॉन्ग हैं, ध्यान में रखिएगा। ठीक है, अपने पिता की वजह से ये झुके थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि रहीम दास जी का जो जन्म है वो किस स्थान पे हुआ था। इनके भी जन्म के बहुत सारे मतभेद हैं, लेकिन मैं आपके जानकारी के लिए बता दूं कि इससे मेरे अकॉर्डिंग या आप मुझे जहाँ तक जानकारी है, जहाँ तक रिसर्च किया है, वहाँ तक मैं आपको बताऊंगा कि इनका जन्म स्थान कहाँ पर माना जाता है। ऑप्शन मिल जाएंगे काशी, आगरा, ग्वालियर और लाहौर। तो इनका जो जन्म स्थान है वो माना जाता है लाहौर, इसलिए क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा डी नंबर। ठीक है, लाहौर में। चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। लिखा कि अकबर ने किस कवि को प्रधान सेनापति पद, सॉरी फिर से क्वेश्चन पढ़ेंगे, अकबर अकबर ने किस कवि को प्रधान सेनापति पद पर नियुक्त किया? कुमार भूषण, केशव, रहीम। आप सभी को मालूम है क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा, बिना देर के हम बता देते हैं डी नंबर, क्योंकि ये सिंपल सा क्वेश्चन आप सभी को आंसर भी मालूम है, इस पर कंफ्यूज होने की कोई बात ही नहीं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि रहीम दास जी की माता का क्या नाम था? हुलसी, सुल्तान बेगम, प्रेमा, इनमें से कोई नहीं। तो रहीम दास जी जी हैं या फिर थे, ऐसा क्वेश्चन आपके एग्जाम में आ सकता है। तो रहीम दास जी की जो माता थी उनका नाम था सुल्तान बेगम, इसलिए क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा बी नंबर। ठीक है, हम बढ़ेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। लिखा कि बारहवें के अब तक कितने छंद मिले हैं? तो 150, 1260, 700, 105। तो जो बारहवें हैं, ठीक है, बारहवें हैं, इसके जो अभी तक छंद मिले हैं उनकी जो संख्या है वो है 105, इसलिए क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाता है वो हो जाता है डी, ध्यान में रखिएगा। चलिए बढ़ते हैं हम नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। लिखा कि रहीम ने अपनी नीति परक रचना ज़्यादातर कौन से छंद में की है? बारहवें में, सोरठा में, चौपाई में, जोहा में, दोहा में। ठीक है, तो इन इस इन ऑप्शनों में से जो राइट आंसर हो जाएगा, रहीम दास जी नीति परक रचना ज़्यादातर कौन से छंद में की है, उसका जो नाम है वो है दोहा, इसलिए क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा डी नंबर, सो दोहा में की है, ध्यान रखिएगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन है कि रहीम दास जी की स्वीकृतियों पर किसका प्रभाव परिलक्षित होता है? कबीर का, खुसरो का, देव का, जायसी का। यह भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि सूक्तियों पर किसका प्रभाव परिलक्षित होता है। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर जो हो जाएगा वो हो जाएगा ए नंबर कबीर का, ठीक है, कबीर दास जी का, A number right answer, okay, ध्यान में रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि रहीम दास जी की कृति श्रृंगार सोरठा में अब तक कितने छंद मिले हैं? आठ, छः, बारह, चार। तो इस क्वेश्चनों में जो क्वेश्चन है उसमें जो ऑप्शन है उस ऑप्शनों में से जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा छः, यानी कि B number right answer. Rahim Das ji की कृति श्रृंगार सोरठा में अब तक जो छंद मिले हैं वो छः मिले, इसलिए राइट आंसर बी हो जाएगा, ठीक है। चलिए बढ़ते नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। लिखा है कि हिंदी काव्य जगत में बारहवें छंद का जनक किसे माना जाता है? बहुत ही टॉप लेवल का और इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। रहीम दास जी को, तुलसीदास जी को, पद्माकर को, बिहारी जी को। आपकी जानकारी के लिए हम बता दें कि इस वीडियो में सिर्फ इंडिविजुअली में हम बात कर रहे हैं रहीम दास जी के बारे में, लेकिन आपके एग्जाम में जो क्वेश्चन पेपर आएगा उसमें मिक्स क्वेश्चन होंगे, कुछ रहीम के, कुछ तुलसी के, कुछ कबीर के, कुछ जायसी के, कुछ भूषण के, कुछ केशवदास के, बहुत सारे कवि के होंगे, ठीक है, जो कि पार्ट वन से आएंगे उसमें। तो आप लोग कन्फ्यूज मत होइएगा, ध्यान से क्वेश्चन समझ के रखेंगे तभी आप उसका आंसर सही दे पाएंगे। अदरवाइज यहाँ पर अगर मिक्स क्वेश्चन होंगे तो हो सकता है आप तुलसीदास को बना दे या फिर बिहारी जी को बना दे। तो ध्यान में रखिएगा कि हिंदी काव्य जगत में बारहवें छंद का जो जनक है वो रहीमदास जी को माना जाता है, इसलिए राइट आंसर हो जाएगा ए नंबर, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि रहीम दास जी के पिताजी के गुजरने के बाद किसने रहीम को शिक्षा दीक्षा का पूरा दायित्व अपने ऊपर लिया था? अकबर ने, हुमायूं ने, बाबर ने, इनमें से कोई नहीं। तो जो अपने यानी कि रहीमदास जी के पिताजी के गुजरने के बाद उनकी शिक्षा दीक्षा या फिर उनका दायित्व का जो भार लिया था या फिर आप कह सकते हैं उनका पूरा दायित्व लिया था, उनका नाम है। बीस नंबर क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा अकबर हो जाएगा, अकबर जी ने लिया था, इसलिए राइट आंसर ए नंबर पे हम क्लिक करेंगे। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ध्यान में रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि किस कारण से रहीमदास जी का जीवन कष्टकारी हुआ था? अंधेपन के कारण, बीमार होने के कारण, विकलांग होने के कारण, नज़रबंद होने के कारण। बहुत ही टॉप लेवल का ये भी क्वेश्चन है। तो रहीमदास जी का जो जन जीवन है वो कष्टकारी हुआ था क्योंकि ए, उन उन्हें नज़रबंद होने की बीमारी हो गई थी, आप कह सकते हैं नज़रबंद होने के कारण उनका जो जीवन है वो कष्टकारी हो गया था। डी नंबर राइट आंसर हो जाएगा इस क्वेश्चन का। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। लिखा है कि रहीमदास जी का तदात्मय तदात्मय भाषा और भाव दोनों ही दृष्टि से किससे अधिक मिलता जुलता है? दोनों ही दृष्टि से किससे अधिक मिलता जुलता है? गिरिराज से, जायसी से, तुलसीदास जी से, इनमें से कोई नहीं। तो इनका जो भाषा है, तदा तादात्म्य है और भाव है, वो जो मिलता जुलता है वो मिलता जुलता है तुलसीदास जी से, इसलिए क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। ध्यान में रखिएगा, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ये भी है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि रहीमदास जी का जन्म कब हुआ था?
तो ऑप्शन मिल जाएंगे अठारह सौ, सत्रह सौ बीस, सोलह सौ तीस, पंद्रह सौ छप्पन। इनके भी जन्म स्थान के या फिर जन्म सन के, ठीक है, बहुत सारे मतभेद हैं। तो इस क्वेश्चन में यानी कि इस क्वेश्चन में जो ऑप्शन दिए गए हैं उनमें जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा पंद्रह सौ छप्पन, ठीक है, डी नंबर मेरे अकॉर्डिंग जहाँ तक मुझे जानकारी है। हालांकि बहुत सारे मतभेद हो सकते हैं, आपको इंटरनेट पर मिल जाएंगे, कोई जहाँ पर बताया जाए सोलह सौ अट्ठाईस है या सोलह सौ तीस ऐसे, या फिर पंद्रह सौ अट्ठावन है या साठ ऐसे आ जाएगा, लेकिन राइट आंसर मेरे अकॉर्डिंग हो जाएगा रहीम दास जी का जो जन्म है वो पंद्रह सौ छप्पन ईस्वी में हुआ था, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि रहीम के पिता का क्या नाम था? अभी आपने ऊपर पढ़ा ही था, फिलहाल मैं आपकी जानकारी के बता दूं कि रहीम दास जी के जो पिता थे उनका जो राम नाम था वो बैरम खां नाम था, यानी कि इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा डी नंबर, ठीक है, बैरम खां। चलिए हम बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्न में रहीम किसके उपासक थे? बहुत ही टॉप लेवल का क्वेश्चन है, ये मिक्स क्वेश्चन हो सकता है आपके एग्जाम में, तो बहुत लोग छात्र कंफ्यूज हो जाएंगे कि रहीम दास जी किसके उपासक थे, श्री कृष्ण के थे या श्री राम के थे। तो ऑप्शन आपको इसी तरह मिल जाएंगे, लेकिन ये दोनों की क्वेश्चन तो कोई बात ही नहीं, लेकिन इन दोनों इन दोनों की बात नहीं कोई, ठीक है, इन दोनों क्वेश्चन की। लेकिन इन दोनों क्वेश्चनों में आप लोग कंफ्यूज हंड्रेड परसेंट होंगे, ये मैं गारंटी के साथ कह सकता हूँ। जिनको नहीं जानकारी है तो आपके जानकारी के लिए हम बता दें रहीम दास जी थे वो श्री कृष्ण जी के उपासक थे, इसलिए क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाता है वो हो जाता है ए नंबर, ध्यान में रखिएगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर देखते हैं कौन सा है। निम्नलिखित में से अकबर का दरबारी कवि कौन था? देव नंददास, रहीमदास, खुसरो। तो राइट आंसर आप सभी को I hope मालूम ही हो गया होगा, इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा रहीमदास। रहीमदास जी उनके दरबारी कवि थे, ठीक है। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर, यानी कि सत्ताईस नंबर ट्वेंटी सेवन लिखा कि श्रृंगार सोरठा किसकी कृति है? कबीरदास की, रहीमदास की, तुलसीदास की, केशवदास की। तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा यानी कि ट्वेंटी सेवन जो क्वेश्चन है उसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा रहीमदास। क्लिक करेंगे हम बी नंबर पे, ठीक है, बी नंबर पे श्रृंगार सोरठा जो कृति है वो रहीमदास जी की है। नेक्स्ट क्वेश्चन है twenty eight, twenty eight question है कि रहीमदास जी का जन्म किस सन में हुआ था? ये क्वेश्चन दोबारा रिपीट हो गया है, अभी आपने ऊपर देखा ही था, लेकिन इनके भी जन्म के बहुत सारे मतभेद हैं, इसलिए क्वेश्चन को हम रॉन्ग साबित करते हैं, यहाँ पर हम गलत का टिक कर देते हैं, ठीक है, ओके। जिन छात्रों को मालूम है कि रहीम दास जी का जन्म किस सन में हुआ था वो कमेंट में बेशक बताइएगा। फिलहाल ये क्वेश्चन डबल बार रिपीट हुआ इसलिए इसे हम रॉन्ग करते हैं, ठीक है। चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन कौन सा है। लिखा कि रहीम दास जी किसके लिए अधिक प्रसिद्ध थे? दान देने के लिए, पूजा करने के लिए, सत्य बोलने के लिए, उपरोक्त में से सभी। तो रहीम दास जी जो अधिक प्रसिद्ध थे वो दान देने के लिए प्रसिद्ध थे, इसलिए क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ए नंबर, ध्यान में रखिएगा। रहीम दास जी किस लिए अधिक प्रसिद्ध थे? वो दान देने के लिए अधिक प्रसिद्ध थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि रहीम सतसई किसकी कृति है? दुल्हा दुल्हा रहीमदास देव सेनापति। तो रहीम सतसई जो है वो रहीमदास जी की ही कृति है, इसलिए क्वेश्चन का जो राइट आंसर हम करेंगे वो करेंगे बी नंबर, ठीक है। थर्टी नंबर क्वेश्चन का राइट आंसर बी नंबर हो जाएगा। तो दोस्तों फाइनली आज के इस वीडियो में रहीम दास जी से संबंधित मैंने टॉप लेवल के जो थर्टी क्वेश्चन इंक्लूड किए थे, आप होप आपकी एग्जाम के लिए काफ़ी हेल्पफुल, अगर आप अच्छे समझ के जाएंगे तो आपके एग्जाम में काफ़ी हेल्प मिलेगी, चाहे वो सेमेस्टर के छात्र हो चाहे वार्षिक के होंगे। अगर वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करिएगा, चाहे और आपकी जानकारी के लिए बता दें कि वीडियो के डिस्क्रिप्शन में Telegram चैनल का लिंक है, ज्वाइन हो जाइए, वहाँ पर बहुत सारी आपको अपडेट मिलेंगी और टाइम टू टाइम कोई भी जानकारी होगी तो हम उस पर आपको देंगे, ठीक है।